हेलो स्टूडेंट, आज हम आप लोगों को बताएँगे वाटर कलर्स के नेम और वन टू में कलर्स को फिल करना। तो आइए मैं आपको पहले क्या बताऊँगी, कलर्स के नेम बताऊँगी। ये देखिए कौन सा कलर है, रेड कलर है। ये कौन सा कलर है, ये है येलो कलर। ये कौन सा कलर है, ऑरेंज कलर है। ये है देखिए ब्लैक कलर। और ये कौन सा कलर है, ये है ब्लू कलर। तो आइए अब हम आपको क्या बताएँगे, कलर्स को फिल करना। ये कौन सा कलर है, रेड कलर है। तो रेड कलर हम लोग वन में फिल करते हैं। वन मीन्स क्या होता है, वन मीन्स होता है एक। तो देखिए वन में रेड कलर फिल हो गया। वन के बाद क्या आता है, वन के बाद आता है टू। और ये कौन सा कलर है, येलो कलर है। तो येलो कलर हम लोग टू में फिल करते हैं। टू मीन्स होता है दो। टू के बाद क्या आता है, टू के बाद आता है थ्री। और ये कौन सा कलर है, ऑरेंज कलर। थ्री मीन्स क्या होता है, थ्री मीन्स होता है तीन। क्या होता है थ्री मीन्स? तीन होता है। थ्री के बाद क्या आता है, थ्री के बाद आता है फोर। और ये कौन सा कलर देखिए, ब्लैक कलर है। फोर मीन्स क्या होता है, फोर मीन्स होता है चार। फोर के बाद क्या आएगा, फाइव आएगा। और ये कौन सा कलर देखिए, ब्लू कलर है। तो फाइव में हम लोग ब्लू कलर को फिल करते हैं। फाइव मीन्स क्या होता है, पांच होता है। तो देखिए फाइव में कौन सा कलर फिल हुआ है, ब्लू कलर। फाइव के बाद क्या आएगा, फाइव के बाद आएगा सिक्स। तो आइए हम सिक्स में भी कौन से कलर को करते हैं, ब्लू कलर को। सिक्स मीन्स क्या होता है, सिक्स मीन्स होता है छह। सिक्स के बाद क्या आएगा, सिक्स के बाद आएगा सेवन। और ये कौन सा कलर देखिए, ब्लैक कलर है। सेवन में हम ब्लैक कलर को फिल करते हैं। सेवन मीन्स होता है सात। सेवन के बाद क्या आता है, एट आता है। और ये कौन सा कलर है, ऑरेंज कलर। एट मीन्स क्या होता है, एट मीन्स होता है आठ। तो एट में कौन सा कलर फिल हुआ, ऑरेंज कलर। एट के बाद क्या आएगा, एट के बाद आएगा नाइन। और ये है देखिए येलो कलर। नाइन मीन्स होता है नौ। क्या होता है नाइन मीन्स? नौ होता है। नाइन के बाद क्या आता है बच्चों, टेन आता है। और ये है देखिए कौन सा कलर, रेड कलर। तो टेन में हम रेड कलर को फिल करते हैं। टेन मीन्स क्या होता है, टेन मीन्स होता है दस। क्या होता है टेन मीन्स? दस होता है। टेन के बाद क्या आएगा, टेन के बाद आएगा इलेवन। क्या आएगा बच्चों, इलेवन आएगा। तो आइए हम इलेवन में कौन से कलर को फिल करते हैं, रेड कलर को। इलेवन मीन्स क्या होता है, ग्यारह होता है।
तो देखिए इलेवन में रेड कलर फिल हो गया। इलेवन के बाद क्या आएगा? ट्वेल्व आएगा। और ये है देखिए येलो कलर। तो येलो कलर हम लोग ट्वेल्व में फिल करते हैं। ट्वेल्व मीन्स क्या होता है? बारह होता है। तो देखिए कौन सा कलर फिल हुआ है? येलो कलर। ट्वेल्व के बाद क्या आएगा? थर्टीन आएगा। और ये कौन सा कलर है? ऑरेंज कलर। ऑरेंज कलर हम लोग थर्टीन में फिल करते हैं। थर्टीन मीन्स क्या होता है? तेरह होता है। थर्टीन के बाद क्या आता है बच्चों? फोर्टीन आता है। तो देखिए हम लोग फोर्टीन में कौन से कलर को फिल करते हैं? ब्लैक कलर को। फोर्टीन मीन्स क्या होता है? चौदह। तो देखिए फोर्टीन में हम ब्लैक कलर को फिल करते हैं। फोर्टीन के बाद क्या आएगा? फोर्टीन के बाद आएगा फिफ्टीन। और ये कौन सा कलर देखिए? ब्लू कलर है। तो फिफ्टीन में हम ब्लू कलर को फिल करते हैं। फिफ्टीन मीन्स क्या होता है? फिफ्टीन मीन्स होता है पंद्रह। तो देखिए फिफ्टीन में कौन सा कलर फिल हुआ है? ब्लू कलर। तो बच्चों, आप लोग भी ऐसे ही पढ़िए और आगे बढ़िए। ओके बच्चों, बाय बाय, थैंक यू.